कहते हैं जब रिश्तों पर मौसम का रंग चढ़ता है तो वो और भी मजबूत हो जाते हैं, पर कुछ रिश्ते दबे पांव आकर मौसम पर भी अपना रंग छोड़ जाते हैं।
इतनी तो दोस्ती है कि वजह बता सको।
इतनी दोस्ती नहीं है कि वजह बता सकूं।
मैं उससे बहुत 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 प्यार करता हूँ।
Kabhi Alvida Naa Kehna.
आमो तुम ना जाने कहाँ से आए और कितना कुछ बदल गया।
ज़िंदगी में पहली बार इस इस दिल ने किसी को दिल से चाहा।
Why do I love him? Why do I love him, Baba?
अलविदा नहीं, अलविदा कहने से फिर मिलने की उम्मीद मर जाती है। क्या पता फिर मिले।
कोई मतलब ही नहीं है।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फ़िल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फ़िल्म के रिलीज़ हुए 15 साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फ़िल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग ज़ाहिर है, लेकिन करण ने इस फ़िल्म में काम करने का ऑफ़र काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफ़र को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फ़िल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफ़ी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हँसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फ़िल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फ़िल्म की रिलीज़ के बाद Karan Johar अपनी फ़िल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे। उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फ़िल्मों से हटकर ये फ़िल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फ़िल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है क्योंकि ये किसी फ़िल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फ़िल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फ़िल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फ़िल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फ़िल्म के रिलीज़ के 15 साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फ़िल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि 15 साल बीत गए, यह फ़िल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी।
Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लाय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। फिल्म मेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट न करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फिल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma Productions के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें Dharma Productions का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है।
देवशरण ने शाहरुख खान संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत और कमल यानी किरण खेर के साथ रहता है। ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असमर्थता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। शाहरुख खान ने देवशरण का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। किरण खेर ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूं हैं: कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याज्ञनिक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मोंटेरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फिल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है।
देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है, हालांकि दोनों अजनबी हैं। वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वे दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएं हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है। रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है। बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं, जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं।
ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है। रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है। हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आंख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते जो कि 1976 में आई थी के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। Dharma प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लॉय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना, जो कि 2006 में आई थी, के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna New York शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पियरे पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिजाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी।
इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजतन, फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालांकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया। ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आईं। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजतन Set पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम जो कि 2001 में आई थी और कल हो ना हो जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो कैसे शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के समान सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे। सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है शान वसुंधरा दास लॉय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ Abhishek और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर हो ना हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंडट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे।
इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मार्टिन, वसुंधरा दास, शान, जॉय बरुआ। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है जो उस तरह का पथ प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है, उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिक्रिया बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया। Kabhi Alvida Naa Kehna का टीजर ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion pictures association of America ने मूल रूप से फिल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिश, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फिल्में भी दौड़ में थीं। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। इन डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फिल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की। इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया। व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का
अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊंचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी बात्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालाँकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फिल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोंठ महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा, पात्र कार्डबोर्ड है, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमजोर पटकथा, पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएँ मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है, क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालाँकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिससे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया।
10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फ़िल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फ़िल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टंपा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फ़िल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्मफेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फ़िल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फ़िल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फ़िल्म के रिलीज़ हुए पंद्रह साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फ़िल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग ज़ाहिर है, लेकिन करण ने इस फ़िल्म में काम करने का ऑफ़र काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफ़र को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फ़िल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफ़ी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हँसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फ़िल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फ़िल्म की रिलीज़ के बाद Karan Johar अपनी फ़िल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे।
उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है, क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के पंद्रह साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि पंद्रह साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। फिल्म मेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट ना करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फ़िल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज़ हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज़ के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है, जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ़ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ़ कमल यानी Kirron Kher के साथ रहता है। ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असफलता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। Shah Rukh Khan ने देवशरण का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। Kirron Kher ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूँ हैं: कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याज्ञनिक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मोंटेरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फ़िल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएँ मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है, जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है, हालाँकि दोनों अजनबी हैं। वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वह दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएँ हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है। रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है।
बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं, जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं। ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है। रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है। हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आँख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में आई थी के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। Dharma प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लॉय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना, जो कि 2006 में आई थी, के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna न्यूयॉर्क शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पियरे पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिज़ाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी। इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजन फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालाँकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया। ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आई। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजन सेट पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम जो कि 2001 में आई थी और कल हो ना हो जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो कैसे शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के सामान्य सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे।
सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है, शान वसुंधरा दास लाय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ, अभिषेक और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए, साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है, जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण, जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर हो न हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंडट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मार्टिन, वसुंधरा दास, शान, जॉय बरुआ। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है जो उस तरह का पथ-प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है, उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिक्रिया बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया।
Kabhi Alvida Naa Kehna का टीजर ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion pictures association of America ने मूल रूप से फ़िल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फ़िल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिश, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फ़िल्में भी दौड़ में थी। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया, जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फ़िल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की। इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया। व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फ़िल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊँचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी बात्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालाँकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फ़िल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोठ महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा पात्र कार्डबोर्ड है, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमजोर पटकथा, पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएँ मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है, क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालाँकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिससे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। 10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फिल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फिल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टंपा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फिल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्मफेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फिल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फिल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फिल्म के रिलीज हुए 15 साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फिल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग जाहिर है, लेकिन करण ने इस फिल्म में काम करने का ऑफर काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफर को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फिल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हंसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फिल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फिल्म की रिलीज के बाद Karan Johar अपनी फिल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे। उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के 15 साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि 15 साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं।
फिल्ममेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट न करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फिल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ कमल यानी Kirron Kher के साथ रहता है।
ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असमर्थता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। शाहरुख खान ने देवशरण का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। Kirron Kher ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूँ हैं: कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याज्ञिक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मोंटेरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फिल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएँ मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है, जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है। हालाँकि दोनों अजनबी हैं, वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता।
चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वे दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएँ हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है। रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है। बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं, जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं। ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है, रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है। हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आंख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते, जो कि 1976 में आई थी, के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। धर्मा प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लॉय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना, जो कि 2006 में आई थी, के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna New York शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पीयर पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिजाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी।
इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजतन, फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालांकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया। ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आईं। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजतन सेट पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम, जो कि 2001 में आई थी, और कल हो ना हो, जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो के से शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के सामान्य सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे। सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा, एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है शान वसुंधरा दास लॉय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ अभिषेक और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है, जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण, जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर।
हो ना हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंड ट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मार्टिन, वसुंधरा दास, शान जॉय बरुआ। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है जो उस तरह का पथ प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिक्रिया बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया। Kabhi Alvida Naa Kehna का टीजर ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion picture association of America ने मूल रूप से फिल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिश, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फिल्में भी दौड़ में थीं। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। इन डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फिल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की। इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया।
व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊंचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ, वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी दत्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी। अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालांकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फिल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोस महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा, पात्र कार्डबोर्ड हैं, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमजोर पटकथा पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएं मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है। और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है, क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालांकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिससे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया।
10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फिल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फिल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टंपा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फिल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्मफेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फिल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फिल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फिल्म के रिलीज हुए 15 साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फिल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग जाहिर है, लेकिन करण ने इस फिल्म में काम करने का ऑफर काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफर को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फिल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हंसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फिल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फिल्म की रिलीज के बाद Karan Johar अपनी फिल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे।
उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है, क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के पंद्रह साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि पंद्रह साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। फिल्म मेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट न करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फ़िल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज़ हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज़ के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है, जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ़ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ़ और कमल यानी Kirron Kher के साथ रहता है। ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असफलता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। Shah Rukh Khan ने देवशरण का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। Kirron Kher ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूँ हैं: कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याज्ञनिक, शफ़क़त अमानत अली, कार्लिसा मोंटेरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, कार्लिसा मोंटेरो ने। इस फ़िल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएँ मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है, जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है। हालाँकि दोनों अजनबी हैं, वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वह दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएँ हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है। रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है। बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं। ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है। रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है। हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आंख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते जो कि 1976 में आई थी के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। Dharma प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लॉय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना, जो कि 2006 में आई थी, के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna New York शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पियरे पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिजाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी। इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजन फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालाँकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया। ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आई। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजन सेट पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम जो कि 2001 में आई थी और कल हो ना हो जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो कैसे शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के समान सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा
ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे। सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है, शान वसुंधरा दास लाय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ Abhishek और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है, जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण, जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर हो न हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंडट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मार्टिन, वसुंधरा दास, शान, जॉय बरुआ। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है, जो उस तरह का पथ प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है, उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिक्रिया बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया।
Kabhi Alvida Naa Kehna का टीजर ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion pictures association of America ने मूल रूप से फ़िल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फ़िल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिस, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फ़िल्में भी दौड़ में थी। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। इन डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया, जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फ़िल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की। इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया। व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फ़िल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊँचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी बात्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालाँकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फ़िल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोंठ महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा।
पात्र कार्डबोर्ड है, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमजोर पटकथा, पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएँ मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है। क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालांकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिसे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। 10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फिल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फिल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टंपा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फिल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्मफेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फिल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फिल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे।
इस फिल्म के रिलीज हुए पंद्रह साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फिल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग जाहिर है, लेकिन करण ने इस फिल्म में काम करने का ऑफर काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफर को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फिल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हंसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फिल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फिल्म की रिलीज के बाद Karan Johar अपनी फिल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे। उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के पंद्रह साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि पंद्रह साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। फिल्म मेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे।
एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे शाहरुख खान उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट ना करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फिल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ कमल यानी Kirron Kher के साथ रहता है। ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असमर्थता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं।
इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था, शाहरुख खान ने देवशरण का रोल निभाया था, Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था, Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था, Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था, Kirron Kher ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूँ हैं, कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मंटोरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फिल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएँ मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है, जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है। हालाँकि दोनों अजनबी हैं, वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देखकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वह दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएँ हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है।
रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है। बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं, जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं। ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है। रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है। हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आँख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते जो कि 1976 में आई थी के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। Dharma प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लॉय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना जो कि 2006 में आई थी,
के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna न्यूयॉर्क शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पियरे पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिज़ाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी। इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजन फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालाँकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया। ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आई। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजन सेट पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम जो कि 2001 में आई थी और कल हो ना हो जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो कैसे शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के सामान्य सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे।
सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा, एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है, शान वसुंधरा दास लाय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ, अभिषेक और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए, साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है, जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण, जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर हो न हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंडट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मार्टिन, वसुंधरा दास, शान, जॉय बरुआ। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है जो उस तरह का पथ-प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है, उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिक्रिया बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया।
Kabhi Alvida Naa Kehna का टीजर ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion pictures association of America ने मूल रूप से फ़िल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फ़िल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिश, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फ़िल्में भी दौड़ में थी। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। इन डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया, जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फ़िल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की। इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया। व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फ़िल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊँचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी बात्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालाँकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फ़िल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोट महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा, पात्र कार्डबोर्ड है, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमज़ोर पटकथा पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएँ मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है। क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालाँकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिससे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। 10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फिल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फिल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टंपा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फिल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्मफेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फिल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे।
बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फिल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फिल्म के रिलीज हुए 15 साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फिल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग जाहिर है, लेकिन करण ने इस फिल्म में काम करने का ऑफर काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफर को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फिल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हंसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फिल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फिल्म की रिलीज के बाद Karan Johar अपनी फिल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे। उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला। हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के 15 साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि 15 साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं।
फिल्ममेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट न करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फिल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लाय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ कमल यानी Kirron Kher के साथ रहता है।
ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असमर्थता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। शाहरुख खान ने देव सरन का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। Kirron Kher ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूँ हैं: Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, मितवा जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याज्ञनिक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मोंटेरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फिल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएँ मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है, जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है, जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है। हालाँकि दोनों अजनबी हैं, वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006।
देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है, चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते हैं और रिया और ऋषि एक पेशेवर संबंध बनाते हैं। अपने जीवन साथी को खोने के बाद सैम और कमल एक दूसरे के अकेलेपन में मदद करने के लिए दोस्त बन जाते हैं। देव और माया एक ऐसे ही करने का फैसला करते हैं। वे दोस्त बन जाते हैं और अपनी शादियों से बचने के लिए एक दूसरे को विचार देने की कोशिश करते हैं, जिनमें से सभी असफल हो जाते हैं। देव और माया को एहसास होता है कि उनके मन में एक दूसरे के लिए भावनाएँ हैं, न कि अपने पार्टनर के प्रति। रिया ने उल्लेख किया कि उसे एक पन्नोदत मिली है और देव एक शेखी में चला जाता है, यह कहते हुए कि वह दिखावा करने की कोशिश कर रही है। रिया ने देव पर उसकी पेशेवर सफलता से ईर्ष्या करने का आरोप लगाया और उसे एक अच्छे पति और एक अच्छे पिता होने की अपनी विफलता का एहसास कराया, क्योंकि वह अपनी कड़वाहट से बाहर नहीं आ सका। उसी समय ऋषि माया के स्नेह की कमी और बच्चे पैदा करने में असमर्थता के प्रति अपनी नाराज़गी पर अपनी निराशा व्यक्त करता है। बेकार महसूस करते हुए माया ट्रेन स्टेशन पर एक निराश देव से मिलती है और दोनों कबूल करते हैं कि उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया है। देव और माया एक चक्कर शुरू करते हैं, लेकिन अपने जीवन साथी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने के लिए दोषी महसूस करते हैं, क्योंकि रिया और ऋषि दोनों अपनी शादियों से सफल बनाने की पूरी कोशिश करते हैं। फिर भी देव और माया हार मान लेते हैं और प्रेम कर लेते हैं। वे बाद में सैम और कमल के गले लग जाते हैं, जो हैरान और परेशान हैं कि उन्होंने रिया और ऋषि दोनों के काम करने की कोशिश करने के बावजूद उन्हें धोखा दिया है। उस रात सैम को दिल का दौरा पड़ा। अपनी मृत्युशैया पर वह माया को ऋषि को छोड़ने की सलाह देता है, क्योंकि वह इन दोनों को जीवन में खुशियों से वंचित कर रही है। सैम की मृत्यु के बाद देव और माया ने फैसला किया कि उन्हें अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहिए और अपने जीवन साथी के पास वापस जाना चाहिए, लेकिन उन्हें पहले अपने विवाहेतर संबंध के बारे में सच्चाई बतानी होगी, क्योंकि दोनों में से कोई भी झूठ के साये में आगे नहीं बढ़ पाएगा। हैरान रिया और ऋषि अपने जीवन साथी को तलाक दे देते हैं। तीन साल बाद, वक्त है 2009। देव और माया दोनों दुखी होकर अकेले रह रहे हैं। ऋषि माया के पास जाता है और बताता है कि उसे फिर से प्यार हो गया है और वह दोबारा शादी कर रहा है। वह माया और रिया को अपनी शादी में आमंत्रित करता है। रिया अपने पास जय के साथ जाती है, जिसे वह अब डेट कर रही है। रिया ने माया को अफेयर के बारे में बताया और खुलासा किया कि उसने देव को छोड़ दिया है। हालाँकि जैसा कि रिया और ऋषि दोनों आगे बढ़ चुके हैं, वह माया को उसका प्यार देव पाने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। वह खुलासा करते हैं कि वह अपनी नई नौकरी के लिए ट्रेन से टोरंटो जाने वाला है। ट्रेन स्टेशन पर देव माया को देखता है, लेकिन उससे बचता है, वह विश्वास करते हुए कि वह अभी भी ऋषि के साथ है।
हालाँकि जैसे ही ट्रेन दूर जाती है, दोनों आँख से संपर्क करते हैं। उनके आंसुओं को देखकर देव इमरजेंसी ब्रेक खींचता है और वापस लौटता है और युगल फिर से मिल जाते हैं। Kabhi Alvida Naa Kehna का शीर्षक चलते चलते जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में आई थी के गीत चलते मेरे एक गीत याद रखना की एक पंक्ति पर आधारित है। फिल्म का निर्देशन और लेखन Karan Johar ने किया था, जिन्होंने पटकथा लिखने के लिए शिबानी बाजिथा के साथ सहयोग किया था और संवाद निरंजन अय्यर द्वारा लिखे गए थे। Dharma प्रोडक्शन के तहत अपनी पहली फिल्म में करण की मां Hiroo Yash Johar निर्मित संगीत तिकड़ी शंकर एहसान लाय द्वारा जावेद अख्तर द्वारा लिखित गीत के साथ साउंडट्रैक का प्रदर्शन किया था। फराह खान को कॉस्ट्यूम डिजाइनर के साथ फिल्म के कोरियोग्राफिक पहलुओं को व्यवस्थित करने के लिए लाया गया था। मनीष मल्होत्रा प्रोडक्शन डिजाइनर, शर्मिष्ठा राय और मैक कॉस्मेटिक्स सभी प्रोडक्शन में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। काजोल को शुरुआत में माया तलवार की भूमिका की पेशकश की गई थी। यशराज फिल्म की फना, जो कि 2006 में आई थी, के साथ अपनी पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण जब उसने इनकार कर दिया तो यह भूमिका उसकी चचेरी बहन Rani Mukherji को दे दी गई, जिसे Preity Zinta की भूमिका निभानी थी। हालाँकि काजोल ने रॉक एंड रोल सुनिए गाने में अतिथि भूमिका निभाई थी। जॉन अब्राहम डीजे के रूप में व्हेयर्स द पार्टी टुनाइट गाने में अतिथि भूमिका निभाई है। रितेश देशमुख की भी अतिथि भूमिका थी, लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान लेकिन संपादन प्रतिक्रिया के दौरान उनका दृश्य काट दिया गया था। Kabhi Alvida Naa Kehna New York शहर में स्थापित है, जबकि कई दृश्य कनेक्टिकट में ईस्ट हार्टफोर्ड और न्यू हेवन में फिल्माए गए थे। फुटबॉल खेल के दृश्य को रेस्टलर फील्ड में फिल्माया गया था। कई दृश्यों में मैदान पर एक हल्की यूकोन देखी जा सकती है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के अधिकांश दृश्य न्यू हेवन स्टेन स्टेशन और फिलाडेल्फिया के तीसवें स्ट्रीट स्टेशन पर फिल्माए गए थे। एक साक्षात्कार में Karan Johar ने कहा कि तुम्हें देखो ना गाने के लिए फिल्मांकन कई स्थानों पर किया गया था और यह बेहद समय लेने वाला था। गानों का blue section Upper West Side में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में शूट किया गया था। पीला सेक्शन लोअर मैनहट्टन में वॉल स्ट्रीट में शूट किया गया था। बियर माउंटेन स्टेट पार्क में ऑरेंज सेक्शन, रेड सेक्शन में होबोकन न्यू जर्सी में पीयर पार्क और न्यू हेवन में यूनियन स्टेशन पर ग्रीन सेक्शन। लाल खंड को शुरू में बारिश में जगह देने के लिए डिजाइन किया गया था। हालाँकि कम तापमान के कारण वर्षा मशीनों द्वारा अधिक वर्षा की बूंदें मध्य हवा में जमने लगी थी। इससे अभिनेताओं को शारीरिक नुकसान का खतरा था। नतीजतन फिल्म निर्माताओं ने बारिश से दूर करने का फैसला किया। हालाँकि वे अभी भी उन 200 लाल छतरियों का उपयोग करना चाहते थे जो उन्होंने अनुक्रम के लिए खरीदे थे। आखिरकार उन्होंने रेड सेक्शन को एक धूप वाले दिन शूट करने का फैसला किया, जहां अभिनेताओं ने सूरज को बाहर निकलने के लिए छतरियों का इस्तेमाल किया।
ग्रीन सेक्शन की शूटिंग में भी दिक्कतें आई। अनुभाग के लिए 200 अतिरिक्त किराए पर लिए गए थे, लेकिन केवल 15 ही दिखाई गई। नतीजन सेट पर मौजूद क्रू मेंबर्स ने उनकी जगह लेने के लिए हरे रंग की पोशाक पहनी थी। अयन मुखर्जी, जो कि फिल्म में सहायक निर्देशक थे, को हरे रंग के स्वेटर में एक फ्रेम में एक बॉक्स जाते हुए देखा जा सकता है। फिल्म को अमेरिका में 90 दिनों की शूटिंग अवधि में फिल्माया गया था, लेकिन मुंबई के स्टूडियो में चार बड़े सेटों पर कुछ दृश्य फिल्माए गए थे। अमेरिका में फिल्मांकन के दौरान मुखर्जी गंभीर त्वचा एलर्जी से पीड़ित थे। Karan Johar की पिछली फिल्मों की तरह कुछ कुछ होता है, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई थी, कभी खुशी कभी गम, जो कि 2001 में आई थी, और कल हो ना हो, जो कि 2003 में आई थी, Kabhi Alvida Naa Kehna में चार शब्दों का शीर्षक है जो कैसे शुरू होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna का संगीत और पृष्ठभूमि स्कोर शंकर एहसान लॉय द्वारा रचित था, जबकि गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। यह दूसरी बार है जब गीतकार जावेद अख्तर और संगीतकार शंकर एहसान लॉय Dharma प्रोडक्शन के लिए साथ आए थे। तीनों ने जौहर के समान सहयोगिताओं में जनी ललित की जगह ली थी, जिन्होंने अपनी पिछली फिल्मों के लिए रचना की थी। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम और कल हो ना हो के बाद चौथी बार Karan Johar के साथ सोनी बीएमजी के तहत सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा ऑडियो अधिकार हासिल किए गए थे। सोनू निगम और अलका याग्निक द्वारा गाया गया शीर्षक गीत Kabhi Alvida Naa Kehna एक झकझोर देने वाला मितवा, एक विचारोत्तक सूफी रॉक बैलाड ने पाकिस्तानी गायक शफ़क़त अमानत अली को बॉलीवुड दृश्य में पेश किया। पार्टी आज रात कहाँ है शान वसुंधरा दास लाय और शंकर महादेवन द्वारा गाया गया क्लब गीत है। अभिषेक और प्रीति पर चित्रित इसके बाद तुम ही देखो ना एक नरम और रोमांटिक कथा गीत है, जिसे फिर से सोनू निगम द्वारा गाया गया। अलका याग्निक की जोड़ी को शाहरुख और रानी पर चित्रित किया गया। अमिताभ अभिषेक और प्रीति पर फिल्माया गया रॉक एंड रोल सुनिए साठ के दशक का रॉक एंड रोल ट्रैक जिसे शंकर महादेवन, शान और लक्ष्मीकांत अय्यर ने गाया था, टाइटल ट्रैक का ट्रांस संस्करण है जो बॉलीवुड में दुर्लभ है। एल्बम में एक रीमिक्स भी है, मितवा रिविजिटेड। साउंडट्रैक शीर्षक ट्रैक के एक दुखद संस्करण के साथ समाप्त होता है। Kabhi Alvida Naa Kehna दुखद संस्करण जो नियति की बात करता है, जीवन में फिर से मिलना और कभी अलविदा नहीं कहना। तीनों ने इस बात का ध्यान रखा कि एल्बम की धुन दोहराव न हो, खासकर जब से साउंडट्रैक की समग्र शैली उनके पीछे चार्टबस्टर हो ना हो के समान है। Kabhi Alvida Naa Kehna का साउंडट्रैक यूनाइटेड किंगडम में 12 जून 2006 को लॉन्च किया गया था और 16 जून 2006 को मुंबई में सातवें आईआईएफए अवार्ड्स में एक भव्य संगीत लॉन्च के साथ आधिकारिक तौर पर भारत में रिलीज़ किया गया था। सभी गीत जावेद अख्तर द्वारा लिखे गए थे। इसमें गाने थे Kabhi Alvida Naa Kehna, मितवा, पार्टी आज रात कहाँ है, तुम्हें देखो ना, रॉक एंड रोल सुनिए, विदाई ट्रांस, Kabhi Alvida Naa Kehna जो कि सैड वर्जन में था, जिसे गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, शंकर महादेवन, कारा लिसा मोंटिन, वसुंधरा दास, शान, जॉय बरुआ, बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने शुरुआती नकारात्मक प्रतिक्रिया और प्रचार को खारिज करते हुए कहा, KANK के संगीत एल्बम की आधिकारिक रिलीज़ से बहुत पहले अफवाह ब्रिगेड एल्बम को गिराने में दिन-रात लगी हुई है। खैर, यह हर बार की तरह कुछ नया नहीं है। अपने हिस्से के आलोचक हैं, लेकिन अपने लिए गाने सुनने पर आपको एहसास होता है कि यह कुछ भी नहीं है, बल्कि एक अफवाह है। एल्बम टीम का एक और अच्छा उत्पाद है जो उस तरह का पथ प्रदर्शक संगीत प्रदान करता है उसकी अपेक्षा की जाती है। रेडिफ की सुकन्या वर्मा ने एल्बम को मधुर भूखों के लिए एक इलाज कहा। गैंगस्टर, फना और क्रिश जैसे संगीत हिट से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करने के बावजूद एल्बम खुला और दस सीधे हफ्तों के लिए संगीत चार्ट में शीर्ष स्थान पर बनाए रखा। बॉक्स ऑफिस इंडिया के आंकड़ों के अनुसार एल्बम ने भारत में उन्नीस लाख से अधिक प्रतिकृतियां बेची, जिससे यह धूम टू से थोड़ा पीछे वर्ष का दूसरा सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम बन गया। Kabhi Alvida Naa Kehna का टीज़र ट्रेलर फना के साथ रिलीज़ किया गया था, जो 26 मई 2006 को रिलीज़ हुआ। Kabhi Alvida Naa Kehna एक मल्टी स्टार कास्ट के साथ 11 अगस्त 2006 को प्रीमियर हुआ और दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया। इंटरनेट मूवी डाटाबेस के अनुसार motion picture association of America ने मूल रूप से फिल्म को भाषा और कुछ यौन सामग्री के कारण आर रेटिंग दी थी। अपील पर इसे पीजी थर्टीन की दोबारा रेटिंग दी गई। Kabhi Alvida Naa Kehna सर्वश्रेष्ठ विदेशी फिल्म के लिए 2007 के अकादमी पुरस्कार के लिए भारत के संभावित नामांकनों में से एक था, जिसमें रंग दे बसंती, क्रिश, ओमकारा और लगे रहो मुन्ना भाई जैसी फिल्में भी दौड़ में थीं। हालाँकि देश ने अंततः रंग दे बसंती को अपनी पसंद के रूप में चुना। इन डॉट कॉम के आलोचक तरण आदर्श ने इस विषय को एक नाजुक विषय के रूप में वर्णित किया जो आसानी से विनाशकारी हो सकता था और जिस तरह से निर्देशक Karan Johar ने साहसपूर्ण फिल्म का निर्माण किया है, उनकी प्रशंसा की, इसे आज तक का उनका सबसे अच्छा काम बताया। आदर्श ने विशेष रूप से स्क्रिप्ट और निर्देशक द्वारा दृश्यों के बीच विपरीत भावनाओं को शामिल करने वाले उपकरणों को मंजूरी दी, यह टिप्पणी करते हुए कि पटकथा को दो चरम सीमाओं को संतुलित करती है, हल्के क्षण और अद्भुत सहजता के साथ भावनाओं की गुड़िया। व्यक्तिगत कलाकारों के प्रदर्शन की भी आदर्श ने प्रशंसा की, जिन्होंने कास्टिंग की प्रभावशीलता और अभिनेताओं की बातचीत पर टिप्पणी की। राजीव मानसर ने फिल्म को पाँच में से चार स्टार दिए, जो स्क्रीनप्ले और जौहर के निर्देशन की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, कुछ लेखकों का अपनी पटकथा पर इतना ठोस नियंत्रण होता है जितना कि Karan Johar का। ऊंचे से नीचे पठारों से लेकर चोटियों तक एक समर्थता की आसानी के साथ वह जानता है कि कैसे संवाद की केवल एक पंक्ति या पृष्ठभूमि संगीत के संकेतों के साथ एक सामान्य दृश्य को विशेष रूप से कुछ विशेष में बदलना है। वैरायटी के डेरेक अली ने
सभी कलाकारों द्वारा प्रदर्शित भावनाओं की विविधता की प्रशंसा करते हुए कहा कि लेखिका शिबानी दत्ता ने कभी भी अपने पात्रों को बहुत लंबे समय तक एक सुरक्षित भावात्मक स्थान पर रहने नहीं दिया। बाधाओं या साजिश के बजाय उनकी अपनी कमजोरियों से आती हैं। उत्पन्न गलतफहमी अली ने Amitabh Bachchan के प्रदर्शन को एक उम्रदराज लोथारियो के रूप में देखा और Preity Zinta की अपने श्रृंगार से बहुत आगे बढ़ने के रूप में प्रशंसा की। हालाँकि रेडिफ डॉट कॉम के राजा सेन फिल्म की विशेष रूप से आलोचनात्मक थे। उन्होंने इसकी लंबाई के प्रति असंतोष भी व्यक्त किया, जिन्होंने टिप्पणी की, मैं बूढ़ा महसूस कर रहा हूँ। Karan Johar की विशाल बाईस रील Kabhi Alvida Naa Kehna के एक शो ने मुझे अविश्वसनीय रूप से थका दिया। मैं हॉल से बाहर चला गया, अपने गालों पर ठोंठ महसूस कर रहा था, सोच रहा था कि क्या मेरे कपड़े अचानक पुराने हो गए हैं और मेरे बाल बदल गए हैं। गिरे मैंने अपने जीवन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया और आप भी खो दोगे। अन्य आलोचकों के विपरीत, उन्होंने पटकथा में खामियों की पहचान की और पात्रों की ताकत की आलोचना करते हुए कहा, पात्र कार्डबोर्ड है, सेटिंग चकाचौंध है, गाने थकाऊ हैं और कहानी उच्च मेलोड्रामा और स्लैपस्टिक प्रफुल्लता के बीच दोलन करती है, कहीं नहीं जा रही है। शायद ही कभी एक है कमजोर पटकथा पर हर पंक्ति को आगे बढ़ाने के लिए बड़े नामों वाले सुंदर लोगों पर पूरी तरह से निर्भर करती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में फिल्म को कई सकारात्मक समीक्षाएँ मिली थी। न्यूयॉर्क टाइम्स के नील ज़ेलिंगर जैसे आलोचकों ने फिल्म की जीवन से भी बड़ी प्रकृति पर जोर दिया, यह टिप्पणी करते हुए कि यह बॉलीवुड के बड़े सितारों से भरा हुआ है और सब कुछ आकार से बाहर है और सब कुछ आकार से बाहर है। बारिश के तूफान वास्तविक जीवन की तुलना में थोड़ा अधिक बारिश वाले हैं। पवन मशीनों को एक अतिरिक्त पायदान पर क्रैंक किया जाता है। क्लोज़-अप करीब आते हैं और सामान्य से अधिक लंबे होते हैं। प्लॉट को चलाने वाले संयोग थोड़े अधिक हैं और सामान्य पटकथा लेखन की अनुमति की तुलना में संभावना नहीं है। उन्होंने पटकथा में हास्य और बच्चों के फुटबॉल मैच, बेड स्टोर और बैले शो जैसे कुछ दृश्यों में निर्देशन की कॉमिक टाइमिंग की प्रशंसा की। Kabhi Alvida Naa Kehna ने भारत में कई शहरों में रिकॉर्ड तोड़ शुरुआत की और अपने पहले हफ्ते में ही 600 मिलियन की कमाई की। हालाँकि यह वर्तमान में शुद्ध संग्रह के अनुसार जौहर की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म है, भले ही मुद्रास्फीति के लिए असमायोजित हो। यह एक भारतीय फिल्म के लिए दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिससे कभी खुशी कभी गम का पाँच साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। 10.77 मिलियन की कुल विदेशी कमाई के साथ फिल्म 2013 तक तीसरी सबसे बड़ी विदेशी कमाई करने वाली फिल्म थी। इसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएस में 1.3 मिलियन और यूके में 1.4 मिलियन के पहले सप्ताहांत की कमाई के साथ मजबूती से शुरुआत की। कुल मिलाकर Kabhi Alvida Naa Kehna ने संयुक्त राज्य अमेरिका में बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ चौवालीस डॉलर एकत्र किया, जबकि ब्रिटेन ने इसने पचास लाख उन्यासी हज़ार छः सौ अट्ठासी यूरो से अधिक कमाई की। अमेरिका में इसकी सफलता में योगदान देने वाला एक कारक यह तथ्य था कि इसने चौंसठ थिएटरों में शुरुआत की, जो मियामी, टप्पा और रैले जैसे कम भारतीय आबादी वाले शहरों में बॉलीवुड फिल्म के लिए असामान्य रूप से उच्च थी। Kabhi Alvida Naa Kehna की कुल विश्वव्यापी कमाई 1.13 बिलियन थी। इसको बॉलीवुड मूवी तीन अवार्ड मिले थे और नौ में नॉमिनेट किया गया था। फिल्म फेयर पुरस्कार में एक पुरस्कार जीता था और तेईस नॉमिनेट किए गए थे। वैश्विक भारतीय फिल्म पुरस्कार दो जीते थे और बारह में नॉमिनेट किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अकादमी पुरस्कार एक जीता था और नौ नॉमिनेट किया गया था। स्क्रीन अवार्ड्स एक जीता था और आठ में नॉमिनेट किया गया था। स्टारडस्ट पुरस्कार एक जीता था और छः में नॉमिनेट किया था। जिसने अवार्ड पाँच जीते थे और छब्बीस में नॉमिनेट हुए थे। कुल इसने चौदह अवार्ड जीते थे और तिरानवे इसको कुछ नॉमिनेशन मिले थे। बॉलीवुड के famous director producer Karan Johar की फिल्म Kabhi Alvida Naa Kehna 11 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Shah Rukh Khan, Kirron Kher, Preity Zinta और Rani Mukherji से दिग्गज कलाकार थे। इस फिल्म के रिलीज हुए पंद्रह साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है। इस मौके पर फिल्म मेकिंग से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से बताते हैं। करण और काजोल की दोस्ती जग जाहिर है, लेकिन करण ने इस फिल्म में काम करने का ऑफर काजोल को दिया तो उन्होंने ठुकरा दिया था। काजोल को पसंद नहीं आई थी कहानी। जब Karan Johar ने Kabhi Alvida Naa Kehna बनाने का फैसला किया तो उन्हें अपनी दोस्त काजोल की याद आई। उन्हें पूरा यकीन था कि काजोल उन्हें मना नहीं करेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। करण के ऑफर को काजोल ने ठुकरा दिया क्योंकि उन्हें इस फिल्म की कहानी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह पसंद नहीं आया कि एक आदमी और एक महिला अपनी शादी के बाद अपने अपने पार्टनर को धोखा देकर अफेयर में हैं। शोख और खरी खरी कहने वाली काजोल ने करण को बता दिया था कि उन्हें यह पसंद नहीं आया। Karan Johar के शो कॉफी विद करण पर जब करण ने काजोल से कहा कि ऐश्वर्या राय और Abhishek Bachchan को कोई एडवाइस दे दो क्योंकि दोनों की अभी नई नई शादी हुई है। इस पर काजोल ने हंसते हुए कहा था कि Kabhi Alvida Naa Kehna मत देखना। इस फिल्म की शूटिंग न्यूयॉर्क में हुई थी। फिल्म की रिलीज के बाद Karan Johar अपनी फिल्म को लेकर थोड़े चिंतित थे। उसी वक्त अपने एक इंटरव्यू में Karan Johar ने बताया था कि मेरी टिपिकल फिल्मों से हटकर ये फिल्म होगी। इसके अलावा शूटिंग के दिनों और कलाकारों के बारे में बताते हुए कहा था कि इस फिल्म में सभी दिग्गज कलाकारों ने काम किया, सबके अपने अपने ईगो रहते हैं, लेकिन इन्हें पता है कि इसे कैसे हैंडल करना है क्योंकि ये किसी फिल्म को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। इस सबसे ऊपर सब मेरे फ्रेंड हैं। मुझे नहीं मालूम कि इन्हें डायरेक्ट करने में मैं कितना सफल हुआ। फिल्म को अच्छी ओपनिंग मिली है, आगे देखते हैं क्या होता है। Karan Johar ने बताया था कि न्यूयॉर्क में शूटिंग करना इतना आसान नहीं था। कड़ाके की ठंड और ओवर बजट की समस्या के साथ साथ लोकेशन की परमिशन लेने में भी दिक्कत होती थी। विदेश में आप जहां चाहे वहां शूटिंग करने की परमिशन मिलना आसान नहीं होता। इसके लिए बाकायदा पब्लिक की परमिशन भी लेनी होती है। मुझे उम्मीद है कि जो लोग अच्छी स्क्रिप्ट और कहानी देखना चाहते हैं वो मेरी फिल्म ज़रूर देखेंगे। करण ने कहा था कि पर्सनली मैं मैरिज इंस्टीट्यूशन के खिलाफ हूँ। मैं कभी शादी के बंधन में नहीं बंधने वाला।
हो सकता है कि मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि यह फिल्म थोड़ी हटकर है। जब इस फिल्म के रिलीज के पंद्रह साल हो गए थे तो Karan Johar ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का वीडियो शेयर कर लिखा था कि लगता ही नहीं कि पंद्रह साल बीत गए, यह फिल्म हमेशा मेरे लिए खास रहेगी। Kabhi Alvida Naa Kehna को म्यूजिक शंकर एहसान लॉय ने दिया था। इसके सारे गाने बेहद हिट हुए थे। Mitwa, rock and roll, where's the party tonight, Kabhi Alvida Naa Kehna जैसे गाने आज भी पसंद किए जाते हैं। फिल्म मेकर Karan Johar को यूँ तो अपनी सारी फिल्में काफ़ी पसंद हैं, लेकिन एक फिल्म ऐसी है जिसे वह दोबारा बनाना चाहते हैं। यह फिल्म है Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Preity Zinta और Abhishek Bachchan स्टारर Kabhi Alvida Naa Kehna. Karan extra marital affair यानी विवाहेतर संबंधों पर आधारित अपनी इस फिल्म का रीमेक बनाना चाहते हैं। इसका खुलासा करण ने अपनी आत्मकथा एन अनसूटेबल बॉय में किया है। करण का कहना है कि Kabhi Alvida Naa Kehna एक ऐसी फिल्म थी जिसे लेकर दर्शकों के दो बड़े धड़ बन गए थे। एक धड़े को फिल्म बहुत पसंद आई थी, वहीं दूसरे धड़े को बिल्कुल पसंद नहीं आई थी। लेकिन मैं इस बोल्ड माने जाने वाले विषय पर फिल्म बनाना चाहता था। मुझे लगता है कि गलती बस यह हुई कि मैंने इसे भी अपने बैनर के चिर परिचित भव्यता वाले पैमाने यानी बड़े सेट्स, ग्रैंड लेवल के गाने वगैरह के साथ बनाया। उन्होंने कहा, इस फिल्म की कहानी के लिए यह भव्यता जरूरी नहीं थी, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए मैं ये फिल्म दोबारा बनाना चाहता हूँ और मैं ऐसा करूँगा भी। इस फिल्म की शूटिंग के बारे में करण लिखते हैं, इस फिल्म के दौरान इकलौते अभिषेक ऐसे एक्टर थे जिसे कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि उनका ही रोल पूरी तरह से पॉजिटिव था। बाकी के कलाकार लगातार मुझसे सवाल करते रहते थे। प्रीति का सवाल था कि फिल्म में उनके पति का किरदार निभा रहे Shah Rukh Khan उनसे प्यार क्यों नहीं कर सकते, उनके किरदार में क्या खराबी है। वहीं रानी का कहना था कि उन्हें एक सीन तो ऐसा दो जिससे जस्टिफाई हो सके कि वह अपने पति के साथ बेवफाई क्यों करती हैं, आखिर इतना अच्छा पति है तो वह दूसरे के पीछे क्यों जाएं। करण ने अपनी इस किताब में कल हो ना हो को खुद डायरेक्ट न करने पर अफसोस भी जताया।
Kabhi Alvida Naa Kehna 2006 में बनी हिंदी भाषा की नाटकीय प्रेम कहानी फिल्म है। इसका निर्देशन Karan Johar ने किया था और Dharma प्रोडक्शन के बैनर के तहत इसे निर्मित किया गया था। इसमें प्रमुख भूमिकाओं में थे Shah Rukh Khan, Rani Mukherji, Abhishek Bachchan और Preity Zinta, जबकि सहायक भूमिकाओं में थे Amitabh Bachchan और Kirron Kher. इस मूवी में संगीत दिया था शंकर एहसान लॉय ने। इसके छायाकार थे अनिल मेहता। स्टूडियो था इसमें धर्मा प्रोडक्शन का। ये भारत में हिंदी भाषा में रिलीज हुई थी। इसकी कहानी अधिकतर न्यूयॉर्क शहर से गुजरती है और व्यभिचार के विषयों की पड़ताल करती है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विशेष रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में सफल रही थी। यह रिलीज के समय विदेशों में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी।
आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। माया यानी Rani Mukherji एक अनाथ है, जो अपने बचपन के दोस्त ऋषि तलवार यानी Abhishek Bachchan से शादी कर रही है। दोनों को ऋषि के पिता समरजीत उर्फ सैम यानी Amitabh Bachchan ने पाला है। देवशरण यानी Shah Rukh Khan संयुक्त राज्य अमेरिका में एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है। वह न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया यानी Preity Zinta, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत उर्फ कमल यानी किरण खेर के साथ रहता है। ऋषि से शादी करने से पहले माया ने देव से मुलाकात की। यद्यप देव और माया अजनबी हैं, फिर भी वे एक दूसरे से जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देव एक कार में मारा जाता है और वह अस्थायी रूप से अपना एक पैर गंवा देता है और अस्थायी रूप से अपने पैर में चोट पाता है। चार साल बाद देव अब फुटबॉल न खेलने में असफलता के कारण चिड़चिड़ा और देशपूर्ण हो गया है और रिया के सफल करियर को देखकर वह उससे मन ही मन जलता रहता है। माया भी इसी तरह की स्थिति में है। उसने पाया कि वह बाज है और ऋषि के प्रति कोई प्यार महसूस नहीं करती, क्योंकि वह मानती है कि वह स्वार्थी है। देव और माया ने सैम और कमल को एक फूल की दुकान में गले लगते हुए देख लिया। सैम और कमल ने समझाया कि दोनों ने अपने अपने पति पत्नी को खो दिया है। उन्होंने दोस्ती के माध्यम से अपने अकेलेपन को दूर करने में एक दूसरे की मदद करने का फैसला किया है। देव और माया अपने संबंधित रिश्तों के तनाव से ब्रेक लेने का फैसला करते हैं। ऐसा करने में वे खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। इसमें Amitabh Bachchan ने समरजीत सैम यानी तलवार का रोल निभाया था। Shah Rukh Khan ने देवशरण का रोल निभाया था। Abhishek Bachchan ने ऋषि तलवार का रोल निभाया था। Rani Mukherji ने माया तलवार का रोल निभाया था। Preity Zinta ने सिया सरन का रोल निभाया था। किरण खेर ने कमलजीत और कमल सरन का रोल निभाया था। इसमें कुल सात गाने थे, जिसके बोल कुछ यूं हैं: कभी अलविदा न कहना, मितवा, रॉक एंड रोल सोनिए, तुम ही देखो ना, where's the party tonight, Mitwa जो कि संशोधन में था, फेयरवेल ट्रांस, जिसको गाया था सोनू निगम, अलका याग्निक, शफ़क़त अमानत अली, करलिसा मंटोरो, शंकर महादेवन, शान, लक्ष्मी अय्यर, वसुंधरा दास, लाय मंडोसा, श्वेता पंडित, करलिसा मेंटोरा ने। इस फिल्म को 2007 में फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार Abhishek Bachchan को दिया गया था।
Kabhi Alvida Naa Kehna दुनिया भर में 6 अगस्त 2006 को रिलीज हुई थी, जिसे समीक्षकों से मिली जुली समीक्षा मिली। इसके विषय और निर्देशन पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं मिली। यह भारत में एक व्यावसायिक सफलता थी, जो 2006 की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म बन गई। इसके अतिरिक्त यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, विशेष रूप से अमेरिका में एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। यह रिलीज के समय विदेशों में अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। फिल्म को दुनिया भर के 1200 से अधिक सिनेमाघरों में प्रदर्शित किया गया था। फिल्म ने दुनिया भर में कुल 1.13 बिलियन की कमाई की। इसे टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रदर्शित किया गया था।
अब आइए जानते हैं इसकी कहानी के बारे में। वक्त है 2002। माया एक अनाथ है जिसे अपने सबसे करीबी बचपन के दोस्त ऋषि तलवार से शादी करनी है। इन दोनों की परवरिश ऋषि के मौज मस्ती करने वाले अमीर पिता समरजीत ने की है। देव एक सफल फुटबॉल खिलाड़ी है जो न्यूयॉर्क शहर में अपनी पत्नी रिया, अपने बेटे अर्जुन और अपनी मां कमलजीत के साथ रहता है। माया ऋषि से शादी करने से पहले देव से मिलती है। हालांकि दोनों अजनबी हैं, वे तुरंत जुड़ जाते हैं। उनके अलग होने के ठीक बाद देव एक कार से टकरा जाता है। उसे अपने पैर में अस्थायी रूप से चोट लग जाती है। नतीजन अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता। चार साल बाद, वक्त है 2006। देव जो अब लंगड़ा कर चलता है, गुस्सैल है और फुटबॉल खेलने में असमर्थ होने के कारण कटु स्वभाव का है। फैशन पत्रिका के संपादक के रूप में रिया का सफल करियर उसे अपने से हीन महसूस कराता है। चूँकि अब वह फुटबॉल नहीं खेल सकता, देव अब अपने बेटे सहित जूनियर्स की एक टीम के फुटबॉल कोच हैं। इस बीच माया उसे बचकाना देखकर अपनी बांझपन और ऋषि के लिए प्यार की कमी से जूझ रही है। देव और माया फिर से मिलते।